अस्सलाम कैसे हैं बच्चे आप सब? मैं हूँ play group क्लास की टीचर। सबसे पहले हमने उर्दू के हरूफ तहजी का लफ्ज़ ब पढ़ा था। सबसे पहले हमारे पास हरूफ तहजी का लफ्ज़ है अलिफ, उसके बाद दूसरा लफ्ज़ है ब, उसके बाद आता है प। ब हमने पिछले पेज पे पढ़ा था, सफ़ा नंबर नौ पे। उसको हमने पढ़ना भी सीखा था और लिखना भी। और आप लोगों को मैंने होमवर्क में भी हर्फ बे की मश्क दी थी और किताबों पे भी करने के लिए दिया था। आज हमारे पास सफ़ा नंबर दस पर है हर्फ प। क्या है? हर्फ प। बच्चों, आप मुझे बताएँ, ब के नीचे कितने नुक्ते होते हैं? ब के नीचे नुक्ता एक होता है, जबकि ये है हर्फ प। हर्फ प। प के नीचे आप देखें कितने नुक्ते हैं? एक, दो, ये तीन। हर्फ प के नीचे तीन नुक्ते हैं। इसको हम पढ़ते हैं प। क्या पढ़ते हैं? प। क्या पढ़ते हैं? प। जैसे इसका साउंड क्या है? प। प पतंग। क्या है? प पतंग। प पतंग। बच्चों, आपको पता हो, मैं आपको बताती हूँ हर्फ पे से कौन कौन से लफ्ज़ बन सकते हैं। जैसे है प, प पत्ता, प पेंसिल, प पतंग, प पानी, प पत्ता, प पेंसिल, प पतंग। ये क्या लफ्ज़ है बच्चों? हर्फ प। इसके नीचे कितने नुक्ते हैं? तीन। तो बच्चों, आज हमने क्या सीखा? हर्फ प। मोहतरम वालिदैन, आप लोग बच्चों को हर्फ प की अच्छी तरीके से रीडिंग करना सिखाएं, उनको पढ़ाई करना सिखाएं, ताकि बच्चे इस काबिल हो जाएं कि इसको ख़ुद ब खुद पढ़ सकें। मैं दोबारा रिपीट करती हूँ, हर्फ प। प पतंग, इसके नीचे कितने नुक्ते हैं? तीन। प पत्ता, प पत्ता, प पेंसिल, प पतंग। शुक्रिया।